हालो करन्स, आज हम बनाने जा रहे हैं, नियोडे याइन का टाइडी बिया जूला इसे बनाने के लिए दागा, रींग, मोती, लटकन, सीजर, इंची टेप, लाइटर 12 इंच की 4 इंच, 10 इंच की 1, 3 इंच की 1, यह रिंग लेंगे, इसमें यह धागे पसा, यह हमारा सेंटर है एक धागा हमारा तेन मीटर कठी और टोटल सोला धागे हैं यह ऐसे किए एक धागा लेंगे एक मीटर का इसको ऐसे यहां से मोर दिए यह ऐसे यह ऐसे राइब करेंगे टाइट करेंगे इसमें डाल दिये यहां से इसको उपर खीचे अब यह सभी रागे अभी पहले हम खीचेंगे ठीक अब यहीं कट करेंगे यह ऐसे यहीं चिपका देंगे इनको हम चार भाग में डिवाइड करेंगे तो ठीक चार चार धागे आठाट धागे आ गए हमारे एवाला ऐसे ठीक फिर एवाला इसके उपर एवाला इसके उपर एवाला इसके उपर एह आचे एवाला इसमें डाल देगने तो तो फिर फिर देखें इसको आचे इसको आचे अच्छे इसको अच्छे अब यह वाला इस में डालेंगे जो सबसे पहले की यह थे यह हमारी दो बन गए इसी तरह हम दो और बनाएंगे अब है यह देखें यह वाली रिंग लेंगे इस धागे इसमें फसा देंगे यह ऐसे रखें यह ऐसे ठीट फिर एक बार और इसी तरह हम सभी धागे फसा लेंगे कि china ऑसे सभी धागे फस गये इस में हम तीन धागे फसा लेंगे एक धागा हमारा दो मिटर का इसको औरर फोल। के ए ऐसे यह आइसे यह हरे हमारे बारा धागे फसेंगे हम सभी धागे फसा लेतें यह देखे फन जैसे फस गए ठीक आप दो धागे लेंगे अब हम जिग जैग बनाएंगे इसके लिए ऐसे ठीक फिर ऐसे दो हो गएं तेन इस तरह हम चगदा बनाएंगे ठीक यह देखे जैसे एक बना इसी तरह हम पूरिम बना लेंगे पहले यह देखे पर यह हमारी पाच इंच वाली रिंग लगाए थे इसके बाद हमने बना लिये ठीक अब हम दस इंच वाली रिंग लगाएंगे यह है इसको ऐसे यह दिखे यह ऐसे रख दिये ठीक एक बार फिर इसी के एक बार और इसी तरह हम सभी धागे इसी रिंग में फसा लेंगे यह देखे प्रंड ऐसे फस गया ठीक और इसी एक गयप है इनमें हमें धागा फचाना है एक धागा हमारा यहां दो मीटर का है और हर गयप में फसाएंगे ऐसे यह देखे यह हमारे टोटल 28 धाग एठीक इसके बाद हम 12 इंच की रिंग फचाएंगे इस रिंग को लेंगे यह ऐसे इसमें हम इतना गयप देएंगे यह देखें इसको हम इसी तरह चारों तरफ फसा लेते हैं पहले यह देखें रिंग में धागे फस गया अब हम चारे चारे आट धागे लेंगे ठीक अब हमारे आठ धागों मëं डिजाइन बनेंगे इसको इधर से लेंगे इन तिन धागों में हमें पाइपिंग करना तिसके लिए ऐसे ठीक फिर इसको छोण के फिर रंगला लेंगे ऐसे फिर दूसरा लेंगे फिर करेंगे यह देखिए पाइपिंग माला भी कर लेंगे ठीक अब इस बार भी इधर से करेंगे यह आची ठीक फिर धागा लेंगे फिर करेंगे अब देखिए बीच के चार धागे बीच में दो इनको आचे ए यहां चे फिर से इधा चे अब देखिए इधागा लेंगे इन में से करेंगे ठीक फिरे लेंगे इसी सी का अब इधार देखिए ये तीन धागों से इधर से करेंगे एक राउन और कर लेंगे ये देखिए जैसे एक डिजाइन हमारी पूरी कंप्लेट हुई इसी तरह हम चारों तरफ बना लेते हैं पहले। ये देखिए बनने के बाद ये धागा लेंगे ये इसमें ये धागे सभी अटाइच कर देंगे ये ऐसे इसी तरह हम सभी फंसा लेते हैं ये देखिए प्रण येसे हमारे सभी फंसा लिए ठी आप हमें डिजाइन बना दी हैं। छाय धागे लेंगे एक एक इधर के अभी छोण दिए ये बीच में एक स्कुर्ण नाट लगाएं। एक ठीक अब ये धागा लेंगे इन दो धागों समें पाइपिंग करना है। ठीक अब इधा देखिए इंग्ये आब इन तीन धागों से करेंगे। पिर एक धागाओ लेंगे फिर इंदू धागों से करेंगे। पिर इधा ईटीन से। ठीक आप देखिए ये धागा लिए पाइपिंग वाला ये दो धागों से में करना इनको अंदर साड़ लाना है ठीक ये देखिए अब इधा देखिए ये तीसरा धागा इन दोने से करना है कि इसको देखिए गिवाले ले लेंग उनोड़ा इन ओोनोड़ा इन से ये विल्ड़ा इन लेक भीवाला इन ओनोड़ा इन दोनोड़ा इन 베ने से कि यह देखिए अब बीच में हमारे चार हो गए इसमें हम एक स्क्वार्ण नाठ लगाएंगे अब देखिए यह दो धागों से अब इधर से करेंगे तो यह तीन धागां से अब एक राउन और इधर से करेंगे यह दो से फिर तेन से यह देखिए पन यह हमारी एक डियान कंप्लेट हुई इसी तरह हम दस डियान पूरी बना लेंगे ठीक अब हम यहां बनाते हैं पहले हैं कि तीन धागा लेंगे इसमें हमें पाइपिंग करना इसके लिए ऐसे कि इस साइट से लेंगे ठीक कि यह ऐसे हैं कि एक राउंड हो गई अब फिर इधर से लेंगे फिर इन दो धागों से करेंगे इसी तरह हमें साथ राउंड करना है ठीक कि अब इधर लेंगे देखिए यह तीन धागा लेंगे इस साइट करेंगे यह ऐसे कि इससे भी हम साथ राउंड ही करेंगे ठीक कि यह देखिए ठीक इस साथ हो गए इसको हम ऐसे घुमाएंगे इधर कदागा लेंगे इससे हम पाइपिंग करेंगे यह ऐसे ते हमारा जोइंट हो जाएगा ठीक दूसरा लिए दूसरे से यह इससे भी यह देखिए यह हमारी एक डियाइन कंप्लेट होई थे अब दो धागे छोण देंगे फिर यहाँ पर च्छै धागे लेंगे इनमें भी यही डियाइन बनाएंगे फिर दो छोणेंगे फिर बनेंगे फिर इसके बाद तीन डियाइन ऐसी आएंगे इसके ना लेते हैं कि देखिए फर्ण जैसे वाले हमने बना लिया ठीज अब इस चार दागे पहले हम कट करेंगे यह ऐसे इनको यहीं अच्छे स्याइसे करके इस्टिक कर देंगे अब इनको देखिए इनको दो इंच में कट करेंगे यह ऐसको लटकर डाले यह धागा ऐसे मोल के यह यह देखिए इसी तरह हमने सभीम कर लिया ठी अब यह व्याले धागे देखिए इनको भी हम दो इंच में कट करेंगे यह ऐसे कि इन में ऐसे करेंगे मोती डालेंगे इनको भी हैसे चिपका देंगे इसी तरह पूरा कंप्लेट कर यह देखिए प्रण जैसे हमने बनाये थे दस यह यहां से यहां तक यह डियाइन हमारी नाव है यह दसमा हमारा आधा है इसी तरह हम सभी बना लिए ठी अब रिंग ले देखिएंगे यह 12 इंचे वाले इसको ऐसे है कि यह आइसे हुआ जैसे एक फंस गया है इसी तरह हम सभी धागे इसमें पहले फंसा लेते यह देखिए जैसे एक गैफ रहे गया इस तक गैफ में हम धागे फंसाएंगे ठीए इसमें इसमें हम तेरा धागे फंसाएंगे एक धागा हमारा डेड़ मेटर के इसको ऐसे यह डावल फोल्ड कर लिए यह ऐसे फिर ऐसे ठीख फिर इसी को एक बार इधर से एक बार इधर से ठीख इसी तरह हम पूरे धागे फंसा लेंगे यह देखे पर जैसे धागे फास्ट गए ठी अब हम ये चार इधर चार इधर ये आठ धागे में बनाएंगे डिजाएं ठी इसको पहले ऐसे लेंगे ये अमारी तीन धागों में ठी इधर से फिर एक राउंड और पाइप ये वाला भी ये देखे अब इधर से चार धागे लेंगे ते पहला धागा लेंगे इन दो धागों तीन धागों से पाइपिंग कर देंगे ये देखे ये चार धा एक राउंड और करेंगे ये देखे ये चार धागा लिए इसमें इसको अट लगा दिये ठेखे ये देखे अब इधर के दागा इन तीन धागों से पहले पाइपिंग करेंगे प्रेंड से डी याइन हम उपर बना चुक्ते हैं सेम वही वाली है फिर भी एक बता दे रहें ये देखे फिर एलेके एक राम आउर कर देंगे अब इधर देखे इसका इधर से एक तीन धागों से करेंगे फिर एक राउंड और कर देते हैं ये देखे प्रंड जैसे एक बन गए इसी तरह हम पहले पूरी डियाइन कंप्लेट कर लेते हैं ये देखे ये जैसे बन गए अब हम दूसरी 12 इंश की रिंग लेंगे इसको ऐसे ये ठीक ये ऐसे इसी तरह हम ये धागे भी सब ही इस रिंग में फस आ लेते हैं ये देखे प्रंड जैसे सब ही धागे इस रिंग में फस जाए अब चार धागे लेंगे इसको ये नाट लगाएंगे ये देखे फिर इसे छोड़के फिर अंगल लेंगे फिर लगाएंगे इसी तरह हम दो राउंड लगा लेंगे ठीक ये देखे फ्रंड जैसे दो राउंड हो गया अब ये सब ही धागे हम हाथ में पकड़ेंगे ये देखे ठीक अब ये धागा लेंगे ये हमारा लेटमेटर इसको अचे रखे ये यहां से मोड लिए वापास ये इसको अचे लपेटेंगे ये यहां टाइट लपेटेंगे ये वाला धागा इसमें डालेंगे ये अच्छे अब यूपर वाला इससे खींच लिए अब हागे हम सभी खीचेंगे जिसे हमारे ये बरावर हो जाए अच्छे अच्छे धागे हैं इनको कट करेंगे यहीं चिपका देंगे अब इस धागे को हम बरावर कट करेंगे साथ इंच में और इसके बाद धागा लेके यह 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 छिपका लेंगे ठे यह एक हमारी धा दागी बच periphery यहांने आ रहे थे यह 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 जुरूख़त धागर परकिन भेलेंग stretch ज Но कर दो एक एल देझ तो हमारो टाइड़ी वी फिया जूँला कंप्लीट हैं झाल झाल